नमस्कार दोस्तों पर रखना पसंद करते हैं पांस का पेड़ ना केवल घर को सुंदर दिखाता है बल्कि बांस का पेड़ के साथ साथ पॉजिटिव एनर्जी भी देता है तो आएए जानते हैं बांस का पेड़ लगाने के फायदे और इसे कि सिशा में रखना सही रहता है फ्रेंचोई में बांस के पोड़ पोधे को बहुत ही शुब माना जाता है बांस का पेड़ लगाने से खुशी का महल रहता है और में जूल बढ़ता है यह देखने में भी बहुत अच्छा लगता है इसलिए इससे आप किसी तेहार या स्पेशल आउसर पर अपने दोस्तो या रिस्तेदारों को गिफ्ट भी दे सकते हैं यह घर से नेगिटिव एनरजी को दूर करके पॉजिटिव एनरजी लाता है जिससे हेल्ट भी सही रहती है इसका इस्तमाद घर में करने से घर में सम्रिध्य आती है और शांती रहती है बास का पेड़ घर में लगाने से घर बास का पेड़ लगाने से घर में धन का आगमन होता है और घर के स्वामी पर किसी तरह की आर्थिक परिशानी नहीं आती बिम्बू प्लांट को गुड़लग प्लांट में कहा जाता है बिम्बू प्लांट प्रगती का प्रतिक माना जाता है जैसे जैसे यह पोद्व बढ़ता है वैसे वैसे घर के सदस्यों की परगती होती है सेहत की दृष्टी सेवली से शुब माना जाता है घर में बेम्बू का प्लांट रखने से घर के सदस्यों के उमर लंबी होती है बेम्बू प्लांट को पूर्व दिशा में रखने से घर के सदस्यों का स्वास्य अच्छा रहता है इस प्लांट को पूरव दक्षिन दिशा में रखने से घर में धन दौलत का आगमन होता है बेंबू प्लांट पॉजिटिव एनर्जी से भरपूर होता है बेंबू प्लांट में सकारात्मक उर्जा को अपनी और आकर्शित करने की शक्ति होती है जिससे घर में हमीशा खुशी का महल बना रहता है बांस का पेड लगाने के लिए फ्रेंचुई में कितने पेड लगाएं इसके लिए अलग अलग फायदे बताए गए है शादी और प्यार के लिए दो बांस के पेड लगाएं लंबी उमर धन प्राप्ति और अच्छे स्वास्ते के लिए तीन बांस के पेड लगाएं अपने केरियर में सफलता पाने के लिए चार बांस के पेड़ लगाएं पूरे परिवार के अच्छे स्वास्ते के लिए साथ बांस के पेड़ लगाएं मांजिक शानती के लिए दस बांस के पेड़ लगाएं बांस का पेल दक्षिपोर दिशा में लगाना बहतर माना जाता है क्योंकि इस दिशा में लगाने से घर में शामती बनी रहती है और धन का आगमन होता है बांस का पेल लगाते समय ध्यान रखें कुछ बातों का इसे खेड़की के पास या ऐसी जंगे पर ना रखें जहां धूप सीधी आती हो इससे पौधा जल जाएगा और खराब हो जाएगा इससे बूल कर भी न टांगे इससे पौधा खराब हो जाएगा और घर में नेगिटिव एनरजी आएगी इस पौधे को घर में डाइनिंग टेबल या घर के किसी भी पिस्से में सजावट के लिए रख सकते हैं ध्यान रहे यह पौधा मुर्जाना नहीं चाहिए यह पौधा अगर खराब भरा रहता है तो इसका मतलब है कि आपकी पास संबनता आएगी और किसी प्रकार की कोई कमी नहीं होगी अगर इसके पते पीले पढ़ जाते जा रही हैं तो यह एक अशुप संकेत हैं इस पौधे का पानी आपको हर हथे बदलना चाहिए आप इस पौधे को बैडूं में भी लगा सकती हैं इससे परिवार में प्यार बढ़ेगा और शुप सम्रिद्धी आएगी तो यह थी जानकारी बेपो पेड़ से संबनते जिससे आप अपने घर में लगा कर शुप सम्रिद्धी और खुशियां बढ़ा सकती हैं इसी तरह की जानकारी लेकर फिर से हाजर होंगी तब तक के लिए नमस्कार खुश रहें स्वास्तर रहें